अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों मैं आज आपको सिखाऊँगा जो अटैच संडास बाथरूम होती है और कंजक्शन जगह होती है जिसके ऊपर जीना या कोई जगह नहीं रहती है, वहाँ पर commode किस तरह से फिट करें। तो मैं आपको इसका सारा काम बताऊँगा दोस्तों, इसमें मैंने क्या क्या किया है और कौन से पाइप यूज़ किया है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर डेढ़ इंची पाइप पीवीसी यूज़ किया हूँ फ्लश के लिए, और यहाँ पर मैंने डेढ़ इंची एफ टी फ्लैश टैंक को लगाया हूँ और दो मैंने पीवीसी डेढ़ इंची एल्बो लगाया हूँ। तो दोस्तों मैंने फ्लश टैंक जो है, फ्लश टैंक उसको साइड में लगाया हूँ। ये हमेशा पीछे के साइड रहता है, लेकिन पीछे के साइड ये जीना है, जीने का सिलापा यहाँ पर नहीं बैठ रहा था, तो इस करके मैंने इसे साइड में लगाया हूँ। और यहाँ पर जीआई की टी मारकर मैंने एक कनेक्शन फ्लैश टैंक के लिए दिया हूँ और एक जो है मैंने एंगल कॉक के लिए इसको यूज़ किया हूँ, जेट स्प्रे के लिए मैंने यूज़ किया हूँ। और जो है दूसरा बड़ा सेल्फ मैंने एक हेल्पोजिट के लिए इस्तेमाल किया हूँ। और यह है दोस्तों इसका बाथरूम अटैच ही है, तो बाथरूम में मैंने गीजर के दो पॉइंट कोल्ड वाटर और हॉट वाटर के दो दो पाइप लाइन किया उस यूपीवीसी और सीपीवीसी। और इसमें दो ही नल है, दो मतलब स्पॉट है, इसमें शावर नहीं है दोस्तों। एकदम कम खर्चे में या ना एकदम सिंपल फिटिंग में मैंने ये काम किया हूँ। तो दोस्तों मैंने इसके अंदर बहुत ही कम खर्चे में ये काम किया हूँ और इसमें सामान भी बहुत कम लगाया हूँ। तो दोस्तों ये फ्लैश टैंक पीछे के साइड लगा हुआ रहता है, लेकिन पीछे के साइड इसका जो है सिला पा रहा था, तो इस करके मेरे को इधर साइड में लगाना पड़ा। और जो फ्लैश टैंक का जो वाइट कलर का पाइप आता है इसके साथ वो नहीं लग रहा था, इस करके मैंने यहाँ पर डेढ़ इंची पीवीसी पाइप यूज़ किया हूँ। और दोस्तों मैंने इसको commode का पीछे से डेढ़ फुट छोड़ा हूँ ताकि जीने के साइड उस जब फ्रेश हो तो सर को ना लगे। और ये जो है दोस्तों किचन मैंने एक नल किचन के अंदर यूज़ किया हूँ और ये भी मैंने प्लास्टिक नल यूज़ किया हूँ, जो पीवीसी होता है वो स्टील का मैंने नहीं लगाया इसके अंदर कुछ, एकदम सिंपल फिटिंग किया हूँ दोस्तों।